हाय गाइज, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए इस वीडियो में जानेंगे Trading Addiction के बारे में। देखिए ये कहने के लिए ना काफ़ी छोटा शब्द है ट्रेडिंग की लत, लेकिन ये काफ़ी बड़ा इफेक्ट डालती है ट्रेडर्स के ऊपर। जैसे अगर आप लोग देखें तो चाहे आप एक्सपीरियंस ट्रेडर हों या नए ट्रेडर हों, जैसे अगर आप लोग जो लोग मार्केट में नए आते हैं, अगर ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो मैक्सिमम टाइम आप लोग देखें कि उनको ट्रेडिंग का एक नशा हो जाता है, यानी कि मार्केट जैसे ही ओपन होती है तो उनका पोजीशन मार्केट में बन जाना चाहिए। और मान चलिए कि वहाँ पे मार्केट में कॉल या पुट कुछ भी ले भी लेते हैं और उनको प्रॉफिट भी हो जाता है, तो उनका जब जैसे ही ट्रेड क्लोज हो जाएगा ना, फिर उनको चुल मच जाएगी कि हम यहाँ पे कॉल लें या पुट लें, या अपने दोस्तों से पूछेंगे कि भाई इस समय आपको क्या लगता है मार्केट ऊपर जाएगी नीचे जाएगी। तो उनके बस दिमाग में यही चलता था कि यहाँ से हम कम कितना जल्दी ना दोबारा हम ट्रेड में एंट्री कर लें, यानी कि वो लोग मार्केट को एक एक मूव को भी छोड़ना नहीं चाहते थे। तो नहीं कुछ समझ में आएगा तो किसी के पास चले जाएंगे, भाई आपको क्या लगता है यहाँ से कॉल लें या पुट लें, यानी उनको ट्रेड में एंट्री होना ही होना है। तो एक तो मान चलिए कि उन लोगों को ट्रेडिंग की लत लग चुकी है। और एक होता है कि ओवर ट्रेडिंग होता है, जैसे कि मान चलिए कि वहाँ पे आप लोग रिवेंज ट्रेडिंग करते हैं या आप लोगों को एक बार नुकसान हो गया, बिना सेटअप के आप कंटिन्यूस उसे कवर करने के लिए ओवर ट्रेडिंग करते हैं, तो, तो जो ओवर ट्रेडिंग है वो कभी कभी होता है। लेकिन जो Trading Addiction है, जब वो आदमी को जब लग जाती है ना तो वो काफ़ी खतरनाक है, वहाँ पे उनका पूरा कैपिटल भी ख़त्म हो जाएगा, लेकिन वो सुधरने वाले नहीं होते हैं। भले ही लोन लेकर के ट्रेड करेंगे, लेकिन उन लोगों को ट्रेड होना चाहिए मार्केट ओपन होने के बाद। तो देखिए यहाँ पे ना मार्केट जब तक आप अपने सेटअप के हिसाब से ट्रेड करते हैं और अपना सेटअप के हिसाब से प्रॉफिट लॉस देखते हैं तब तक तो ठीक है, आप ट्रेडर हैं। लेकिन अगर आपका बिना किसी सेटअप के आप बराबर कंटिन्यूस अगर आप ट्रेड में एंट्री कर रहे हैं तो वहाँ पे आप ट्रेडर नहीं हैं, वहाँ पे मार्केट आपसे ट्रेड करवा रही है और मार्केट के हिसाब से आप काम कर रहे हैं, वहाँ पे आपका माइंड नहीं है, मार्केट आपको करवा रही है तब आप कर रहे हैं, तो वहाँ पे आप लोगों का नुकसान होना तय है। और देखिए यहाँ पे हाल फिलहाल ना हमारे भी साथ ऐसी घटना हुई है, हम आप लोगों को उदाहरण देते हैं। जैसे मान चलिए कि यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, मैक्सिमम टाइम ऑप्शन सेलिंग करते हैं, क्योंकि देखिए ऑप्शन बाइंग का जो सेटअप है ना वो डेली बन नहीं पाता है। अगर कंसिस्टेंट प्रॉफिट चाहिए तो वहाँ पे ऑप्शन सेलिंग से ही कंसिस्टेंट प्रॉफिट मिल पाती है। तो यहाँ पे जैसे मान चलिए हमारा जैसे पहले क्या था, हम डेली ओवरनाइट भी ऑप्शन सेलिंग पोजीशन लेकर के जाते थे, लेकिन अगर आप लोग देखें तो कभी-कभी क्या होता है, कोई बिग न्यूज़ आ जाती है तो काफ़ी गैप अप ओपन हो जाता है मार्केट, या काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो जाता है। तो वहाँ पे अगर आप लोग देखें तो एक से दो महीने का जो भी इनकम होता है वो एक ही दिन में वाइप आउट हो जाता है, यानी कि टोटल प्रॉफिट आप लोगों का ख़त्म हो जाता है। तो हम डिसीजन लिए कि हम यहाँ पे ओवरनाइट ट्रेडिंग नहीं करेंगे, तो ठीक है, उसके बाद हम कभी ओवरनाइट ट्रेड नहीं करते हैं। फिर इसके बाद हमारा क्या था कि जैसे एक रूल था कि हम दस बज के तीस मिनट से और लगभग बारह, साढ़े बारह बजे तक ट्रेड नहीं करेंगे। हमारा एक सेटअप है उस क्राइटेरिया के हिसाब से जब मार्केट में जो बिहेवियर होता था उसके हिसाब से। और दूसरा हमारा सेटअप था, अगर वो सेटअप बनता है तो हम मॉर्निंग में भी ट्रेड नहीं करेंगे, हम वहाँ पे लगभग दो बजे के बाद अपने ट्रेड क्रिएट करेंगे और हमारा जो भी थ्री ट्वेंटी या थ्री थर्टी तक चलता था तो वो तो सही चल रहा था और हम कंटिन्यूस प्रॉफिट में भी रहते थे। लेकिन यहाँ पे लगभग बीस बीस पच्चीस दिन पहले क्या हुआ कि मतलब तो हमारा सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन वहाँ पे जो हमारा रूल था कंटिन्यूस प्रॉफिट में आने के बाद से जैसे धीरे धीरे जो पुरानी घटनाएँ हैं जिसकी वजह से हम ये रूल बनाए थे वो धीरे धीरे मान लीजिए कि रिलैक्स होने लगा। जैसे क्या हुआ कि पहले तो हम जैसे मान चलिए कि हमें ये लगता था कि आज हमें मॉर्निंग में ट्रेड नहीं करना है, तो हम क्या किए कि वहाँ पे टेन थर्टी तक फिर भी ट्रेड इनिशिएट करते थे, तो वहाँ पे भले ही नुकसान हो जाता था तो चलिए ठीक है, शाम तक मतलब जो दोबारा जब दो बजे के बाद हम ट्रेड में एंट्री करते थे तो वो नुकसान कवर करके प्रॉफिट में भी आ जाते थे और डे में प्रॉफिट हो जाता था। तो वहाँ पे जो हमारा रूल था जो हम ब्रेक किए जिसकी वजह से हमें नुकसान हुआ है उस पर हम ध्यान नहीं दे पाते थे। और ये धीरे धीरे करते करते ऐसा हुआ हमारे साथ कि जैसे दस बज के तीस मिनट से और लगभग एक एक बजे तक या साढ़े बारह बजे तक हमारा रूल मतलब था कि इसमें के बीच में हम ट्रेड नहीं करेंगे इस सेटअप पे। और एक रूल था कि जैसे कि हमारा ए, मतलब कि पूरे मतलब दिन नहीं ट्रेड करना है, दो बजे के बाद करना है। वो दोनों सेटअप को हम धीरे धीरे रिलैक्स करके पूरे दिन ट्रेडिंग करने लगे और उसकी वजह से क्या हुआ, जो भी हमें प्रॉफिट आना चाहिए था मॉर्निंग में हमें लगभग उसका फिफ्टी परसेंट नुकसान होता था, शाम को कवर करके फिर दोबारा प्रॉफिट करते, यानी कि उसकी वजह से हमारा फिफ्टी परसेंट लगभग प्रॉफिट डिक्रीज होने लगा और वहाँ पे हमें पता भी नहीं चला और धीरे धीरे हम उसके एडिक्ट हो चुके थे और वहाँ पे हमारे मतलब कंट्रोल ही नहीं था, मतलब पूरे दिन मतलब बस फ़र्क यही था कि हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो मतलब कि हमें अपना एस एल पता होता था और टारगेट पता होता था और पूरे दिन हम ट्रेड करते थे, मतलब प्रोसेस को फॉलो करते थे तो प्रॉफिट में तो आए, लेकिन वो गलत था क्योंकि जैसे जो हम अपना रूल बनाए थे, जो हमारा सेटअप था, तो हमें पता था कि जैसे कि वो मैक्सिमम टाइम उस समय पे नुकसान में होते अगर हम ट्रेडिंग करते हैं, तो वहाँ पे हमारा रूल था कि उस समय हमें ट्रेड नहीं करना, लेकिन वहाँ पे हम उस रूल को रिलैक्स करते गए जिससे हमारा जो प्रॉफिट का साइज था वो धीरे धीरे डिक्रीज होने लगा। और देखिए तो वहाँ पे हमें महसूस भी होने लगा था कि हाँ यहाँ पे हमसे गलती हो रही है, हमारा कंट्रोल नहीं है खुद पे। लेकिन वो जिस शाम को अगर प्रॉफिट आता था तो उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते थे। फिर एक बार हमारे साथ लगभग पिछले वीक में ऐसा हुआ था कि हमें नुकसान उठाना पड़ा। उस दिन हमें महसूस हुआ कि हाँ हमसे बहुत भारी मिस्टेक हुई, क्योंकि देखिए अगर हमें मार्केट की वजह से अगर कोई नुकसान होता है जहाँ पे हमारा कंट्रोल नहीं होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉफिट और लॉस यहाँ पे पार्ट ऑफ गेम है मार्केट में। लेकिन अगर हमारा रूल बोल रहा है कि वहाँ पे हमें ट्रेडिंग नहीं करना है, फिर भी अगर हम वहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं, अगर वहाँ पे नुकसान होता है तब वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ होता है कि हाँ यहाँ पे हमारा कंट्रोल नहीं था, इसकी वजह से हमारा नुकसान हुआ है। तो जब हमारा वहाँ पे डे एंड पर जब लॉस में क्लोज हुआ तब हमें महसूस हुआ कि हाँ हमसे काफ़ी बड़ी गलती हो रही है और यहाँ पे हमारा कंट्रोल नहीं है। फिर हम अपना पूरा रिसर्च किए कि हाँ हमसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी है और काफ़ी लगभग दस पंद्रह दिनों से हमें कंटिन्यूअस वो गलती हो रही थी। फिर इसके बाद जा कर के उसे एनालाइज किए और फिर धीरे धीरे उस पर हम कंट्रोल किए और अब जा कर के मतलब हम पूर्ण रूप से कंट्रोल कंट्रोल कर चुके हैं और यहाँ पे हम अपने रूल को फॉलो करने लगे हैं दोबारा और यहाँ पे हम काफ़ी रिलैक्स हैं। लेकिन देखिए जो हमारा नुकसान हुआ बड़ा नुकसान नहीं था, छोटा नुकसान था, लेकिन नुकसान था। उससे अगर टेन टाइम भी बड़ा अगर नुकसान हो जाता है मार्केट की वजह से हो जाता है, तो हमारे पास है वो जो लोग आते हैं वो लोग चेहरा देख के नहीं बता पाए कि आज हमारा नुकसान हुआ है, क्योंकि वहाँ पे हम जानते हैं कि यहाँ मार्केट की वजह से हुआ है और वो पार्ट ऑफ गेम है, नुकसान प्रॉफिट लगा रहता है। तो वहाँ पे अगर किसी को अगर हम बता भी बताते भी हैं ना कि आज हमारा ये नुकसान हुआ, तो लोग बोलते हैं नहीं तुम मजाक कर रहे हो, अगर तुम्हारा नुकसान होता तुम इतने खुश नहीं होते। लेकिन देखिए उन नुकसान और जैसे क्या है कि हम कभी भी ट्रेड करते हैं तो ये हमें नहीं पता होता है ना कि यहाँ पे हमें ट्रेड लेने के बाद प्रॉफिट होगा या नुकसान होगा। लेकिन देखिए जिस दिन जैसे अगर हमारे वजह से नुकसान होती है, जैसे अपने रूल को जब ब्रेक करते हैं उस दिन चेहरा पढ़ के बता देगा कोई कि भाई नुकसान हुआ है। और देखिए यहाँ पे ना पिछले महीने हमसे एक बार ऐसा हुआ था और उसे कंट्रोल किए थे, फिर इस महीने में मतलब हमें कंटिन्यूस चलता रहा था, लेकिन प्रॉफिट में होने की वजह से उस रूल को हम ध्यान नहीं दे पाए। लेकिन जब यहाँ पे जब हमारा जब टर्मिनल जब एक दिन जब लॉस में क्लोज हुआ तब जा कर के उसे गहराई से ऑब्जर्व किए और उस चीज़ को हम दूर कर पाए हैं। तो देखिए जो Trading Addiction है काफ़ी छोटा चीज़ आप लोगों को लगता है, लेकिन काफ़ी बड़ा है। अगर आप लोग देखिए इसे अगर सुधार लेते तो आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट होगा। जैसे हम बताते हैं, पहला बेनिफिट आप लोगों को मिलेगा, जो आप लोग ब्रोकरेज देते हैं वो ब्रोकरेज भी आप लोगों का काफ़ी घट जाएगा। यानी कि जो आप हम जो हमारा जो ट्रेड करते थे उससे हमारा जो ट्रेडिंग का जो क्वांटिटी है वो टेन टाइम कम हो चुका है। यानी कि तो मान चलिए कि जैसे हम पहले ना अगर बीस ट्रेड करते थे पूरे दिन में एग्जाम्पल के तौर पे, तो इस समय हमारा दो या चार ट्रेड हो पाते हैं। तो उससे हमारा जो ब्रोकरेज है काफ़ी ब्रोकरेज भी कम लगने लगेगा और जो हमारा जो भी एस टी टी या सी बी का जो भी चार्ज लगते हैं वो काफ़ी रिड्यूस हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को काफ़ी बेनिफिट होगा। जैसे कि आप लोगों का जो लॉस है वो भी रिड्यूस हो जाएगा, आप लोगों का ब्रोकरेज भी बचेगा और आप लोगों का जो भी सरकार को जो भी चार्ज आता है टैक्स कर कट करके वो भी आप लोगों को कम लगेगा।
तो देखिए जो भी कमियां होती है ना, तो 90% तो आप लोगों को खुद को ऑब्जर्व करना पड़ेगा कि आप लोगों से क्या गलती हो रही है, उसे आप लोग ऑब्जर्व करके खुद ही आप लोग दूर कर पाएंगे, कोई और दूर नहीं कर पाएगा। क्योंकि देखिए आप लोगों को ट्रेडिंग का सेटअप भी पता है और सारी चीज़ें पता है, लेकिन आप लोग अगर उस रूल को फॉलो ही नहीं करेंगे तो आप लोग मार्केट से पैसा नहीं बना पाएंगे। तो देखिए किसी के भी साथ हो सकता है, मान लीजिए हम भी इतने काफ़ी दिनों से ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन जब हमारे साथ भी हो जा रहा है तो ये किसी के भी साथ हो सकता है। लेकिन देखिए जब एक बड़ा नुकसान हो जाता है ना तो काफ़ी दिनों तक वो चीज़ें याद रहती है और काफ़ी अच्छे से कंट्रोल रहता है। लेकिन जब काफ़ी दिनों से आपका आप कंटिन्यूस जब प्रॉफिट में होने लगते हैं तो वहाँ पे आप लोगों का रूल थोड़ा थोड़ा रिलैक्स होने लगता है। तो उसे आप लोगों को ये पुराने चीज़ों को याद करके और उस चीज़ों को आप लोग अगर मतलब स्ट्रिक्ट अपने रूल पे बने रहेंगे तो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो देखिए हमें लगा कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी, तो हम सोचें आप लोगों के साथ शेयर कर दें। अच्छा एक चीज़ आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट में हमें, क्या आप लोग अपने हिसाब से डिसीजन लेकर के ट्रेड करते हैं या आप लोगों मार्केट आप लोगों से ट्रेड करवा लेती है? कमेंट में ज़रूर बताइए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy trading.